तो हम जानेंगे कि gonorrhea एक्चुअली में होता क्या है। What is gonorrhea? जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हैं gonorrhea के कुछ सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसके वायरस, बैक्टीरिया वगैरह ये सारी चीज़ें हैं। तो gonorrhea ये ट्रांसमिटेड सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन, जिसको एसआईटी के नाम से हम जानते हैं। और ये होता क्या है आपको, किस कारण से होता है? बैक्टीरियम नेसेरिया gonorrhea. जो ये gonorrhea होता है ये सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है और ये बैक्टीरियम नेसेरिया gonorrhea नामक आ, ये इससे बैक्टीरियम से ये फैलता है। It primary affect the mucous membrane, जो क्या होता है आपके बॉडी के अंदर जो मुकस मेम्ब्रेन होता है सबसे पहले ये उसको इफेक्ट करता है, फिर उसके बाद से आपको रिप्रोडक्ट रिप्रोडक्टिव ट्रैक को इन्फेक्ट करता है। लेकिन इट कैन आल्सो इन्फेक्ट आपके mouth, throat, eye and rectum को भी ये आपको इन्फेक्टेड करता है। gonorrhea क्या होता है? ये एक most common SIT world wide होता है। तो कोई भी अगर व्यक्ति अगर gonorrhea से ट्रांसमिटेड है उसके साथ आप सेक्सुअल संबंध बनाते हैं तो आपको भी ये आसानी से फैल सकता है, इसलिए इसको वर्ल्ड वाइड बोला जाता है कि बहुत ही कॉमन एसआईटी है ये जो फैलने वाला है। हाउ टू gonorrhea ट्रांसमिटेड, तो इसमें पहला स्टेप आप देखोगे सेक्सुअल कांटेक्ट। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको अगर gonorrhea हुआ है तो उसके साथ आप vaginal, anal and oral sex संबंध अगर बनाते हैं तो ये आपके इन्फेक्टेड होने के चांसेस बने रहते हैं। कोई ऐसी महिला है जो पहले से ट्रांसमिटेड है और उसको प्रेगनेंसी ठहर चुका है, तो जब बच्चे को जन्म देगी तो उस दौरान उस बच्चे को भी ट्रांसमिट होने के चांसेस बने रहते हैं और जिससे जो वो चाइल्ड होता है उसके हेल्थ इशू आगे चल के बहुत ज़्यादा होने के चांसेस बने रहते हैं। तो ये कुछ ट्रांसमिटेड हो सकता है। इसके सिम्टम्स आप देखोगे तो मेल में आपको दिखाई देगा कि जो मेल में होता है वो पेनफुल यूरिनेशन, पेशाब करते टाइम बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होता है, discharge from the penile white, yellow and green sperm दिखाई दे सकता है, और टेस्टिकुलर में होता है पेन हो जाएगा या वहाँ पे स्वेलिंग आपको दिखाई देगी। लेकिन ओमेन में आप देखोगे इंक्रीज वेगिनल डिस्चार्जेस, बार बार डिस्चार्जेस आपको बढ़ जाएगा, पेनफुल यूरिनेशन, पेशाब करते टाइम आपको दिक्कत हो सकती है, वेगिनल ब्लीडिंग बिटवीन पीरियड के टाइम पे बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाएगा और पेल्विस में आपको पेन हो सकता है। लेकिन अदर साइड भी इन्फेक्शन का आप देखोगे तो उसमें होता क्या है कि रेक्टल इन्फेक्शन में discharge, anal itching, soreness, bleeding and painful bowel momentum देखने को मिल जाएगा। थ्रोट इन्फेक्शन में often asymptomatic blood can be causes more throat throated and eye infection में रेडनेस हो जाएगी, आंख के नीचे आप में आंख में देखोगे ना रेडनेस हो जाएगी, उसमें दर्द चालू हो जाएगा एंड डिस्चार्ज जिसको गोनोकोकल कंजुगेटेड हम बोल सकते हैं, ये सारी चीज़ें दिखाई दे सकती है। लेकिन कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेशन है जो कि अनट्रीटेड gonorrhea में देखने को आपको मिलेगा। जैसे ओमेन में आप देखोगे पेल्विस इन्फ्लामेशन disease जिसको पीआईडी बोल सकते हैं, ये होता क्या है infertility and Indo Ectopic pregnancy and chronic pelvis pain हो सकता है। और मेल में आप देखोगे epididymitis and inflammation of the duct attach to the testicle which can cause infertility. And अगर दोनों जेंडर में आप देखोगे तो डिसमिटेड गोनोकोकल इन्फेक्शन देखने को मिल जाता है which can be separate the blood and joint leading the congestion like arthritis, endocarditis and meningitis. तो ये सारी चीज़ें कुछ कॉम्प्लिकेशन हो सकता है जो कि अनट्रीटेड gonorrhea हो सकती है। इसको ट्रीटमेंट करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा पैसे की जरूरत पड़ती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा जो gonorrhea होता है कैसे फैलता है, अ, कैसे फैलता है, उस उससे कैसे हम बच सकते हैं और ये सारी चीज़ों के बारे में। तो वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। फिर मिलता है नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में।